ओके हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का Ashish Singh lectures की लेटेस्ट लाइव स्ट्रीम में। दोस्तों इस लाइव स्ट्रीम में हम लोग विलयन नाम के चैप्टर को ही कंटिन्यू करने वाले हैं। सांद्रता के पदों को ना बहुत ही अच्छे से हम लोगों ने पढ़ लिया है। हमें बहुत अच्छे से पता है कि द्रव्यमान प्रतिशत क्या होता है, आयतन प्रतिशत क्या है, द्रव्यमान आयतन प्रतिशत क्या है, मोलरता क्या है, मोललता क्या है, पार्ट प्रति मिलियन क्या होता है हम जानते हैं। हमें यह भी पता है कि फॉर्मलता क्या है, हम बहुत अच्छे से जानते हैं कि कैसे हम पीपीएम और पीपीबी में व्यक्त कर सकते हैं। हमें नॉर्मलता का भी बहुत अच्छे से ज्ञान हो गया है। अब हमें बहुत अच्छे से ये बात सीख गए हैं कि किस प्रकार हम विलेयता को, किस प्रकार हम सांद्रता के पदों को व्यक्त कर सकते हैं। ये चीज हमको बहुत अच्छे से अब आ चुकी है। अब हमें जो सीखने जाना है <clears throat> वो है इस चैप्टर का दूसरा पड़ाव, जिसमें आप लोग विलयन का अध्ययन करना शुरू करोगे। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूं विलयन का अध्ययन करना शुरू करेंगे? क्या हम अभी तक विलयन नहीं पढ़ रहे थे? आप विलयन की ही अध्ययन कर रहे थे, परंतु विलयन की सांद्रता का अध्ययन कर रहे थे। अब आप पर्टिकुलरली विलयन का अध्ययन करना शुरू कर देंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्लास होने वाली है। यहां से हम लोग हमारी यात्रा को शुरू करेंगे और उसके बाद हेनरी का नियम, राउल्ट का नियम, फिर अणुसंख्य के गुणधर्म और इस प्रकार वॉन्ट ऑफ फैक्टर पे जाकर के आपका जो चैप्टर है वो समाप्त होगा। अगर आप में से कोई भी बच्चा ऐसा है जिसने सांद्रता के पद नहीं देख रखे हैं तो अभी भी समय है, आज रुक करके आप आज की क्लास के बाद में, अभी क्लास लो, आज की क्लास के बाद में आप जाकर के सांद्रता के पदों का अभ्यास करना, उनको सीख करके क्लास में आना, आप जल्दी से फ्लो में आ जाओगे और आपको बहुत मजा आएगा। चलिए शुरुआत करते हैं। सभी को नमस्कार, राम राम, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम, whichever you feel connected with, let's get started. शुरू करते हैं विलयन। देखो वैसे तो विलयन बहुत प्रकार के होते हैं, पर हम, हमें इस चैप्टर में जो विलयन पढ़ने जाना है उसमें हम लोग पढ़ने वाले हैं द्रवीय विलयन। ध्यान से सुनिएगा और चाहें तो अपनी कॉपी में नोट भी कर सकते हैं। हम कौन सा विलयन पढ़ने जा रहे हैं? द्रवीय विलयन पढ़ने जा रहे हैं। द्रवीय विलयन की खासियत क्या होती है? द्रवीय विलयन की खासियत यह होती है कि ऐसे विलयन जिनमें विलायक जो है, विलायक जिसके अंदर हम मिलाते हैं, भैया जिसको मिलाते हैं उसको विलेय बोलते हैं और जिसमें मिलाते हैं उसको अपन विलायक कहते हैं। तो जो विलायक है वो क्या होना चाहिए? द्रव होना चाहिए। अगर आपका विलायक द्रव है तो हम उस प्रकार के विलयन को जो है द्रवीय विलयन के नाम से जानते हैं। अब विलय में आपके पास तीन ऑप्शन है। कौन कौन से तीन ऑप्शन है, ध्यान सुनिएगा। अब आपके पास, मैंने ये चीज तो फिक्स कर दी, सुनना, मैंने ये चीज फिक्स कर दी कि आपका विलायक क्या होना चाहिए, द्रव होना चाहिए। तो अब आपके पास विलय कैटेगरी में तीन ऑप्शन है। कलर का मुझे नहीं पता यहाँ पे कौन सा कलर ज्यादा अच्छा लगेगा, इसलिए मैं अपने हिसाब से लिख रहा हूं। विलय में हमारे पास तीन ऑप्शन है। अगर विलायक आपका द्रव है प्यारे बच्चों, तो विलय में आपके पास तीन ऑप्शन कौन कौन से हैं? पहला ऑप्शन विलय में आपके पास हो जाता है कि आप अपने विलय को ठोस ले सकते हैं।
मैं तीनों का एक एक एग्जांपल आपको देता हूं ताकि आपको रिलेट करने में आसानी हो। और ये जो कलर का लोचा हो रहा है इसके लिए माफी चाहूंगा, क्योंकि ये थंबनेल के ऊपर कौन सा कलर अच्छा लगेगा पता नहीं। ये ब्लैक वाले सेक्शन में लिख देता हूं। पहला कौन सा होगा? ठोस होगा। देखो, आपने नमक लिया, नमक को शक्कर को पानी के अंदर घोल दिया, तो नमक आपका ठोस है, पानी आपका द्रव है। इस प्रकार कौन सा विलयन तैयार हुआ? ऐसा विलयन तैयार हुआ जिसके अंदर ठोस विलय जो है वो द्रव विलय के अंदर मिला हुआ है। एक एग्जाम्पल हो गया। दूसरा ये हो सकता है कि आप जो विलय ले रहे हो, आप जो विलय ले रहे हो वो आपका द्रव हो, है ना। रोज शाम को आधी से ज्यादा दुनिया जो है वो अल्कोहल को पानी में मिक्स करके उसका सेवन करती है, दारू बनाती है। तो वो जो दारू हो रही है उसके अंदर क्या है कि आपका जो द्रव है अल्कोहल, उस अल्कोहल को एक दूसरे द्रव के अंदर अर्थात पानी के अंदर घोला जा रहा है और उससे जो विलयन बन रहा है वो है आपका द्रवीय विलयन कहलाएगा। वो द्रवीय विलयन ही, क्योंकि द्रवीय विलयन का मतलब यह है ऐसा विलयन जिसमें विलायक द्रव हो। परंतु विलय क्या था? एक विलय का एग्जाम्पल मैंने ठोस रूप में दिया, एक विलय आपका द्रव हो सकता है। तीसरा, तीसरा विलय आपका गैस हो सकता है। गैस का मतलब क्या है? हो सकता है आपने कार्बन डाइऑक्साइड को पानी में घोल रखा हो, है ना। कार्बन डाइऑक्साइड को पानी में घोलते हैं, फिर उसको हम सोडा सोडा करते हैं ना, यार सोडा ले आओ, किसके साथ लेंगे सर? वो आता है ना वेटर बार के अंदर, किसके साथ लेंगे सर, पानी या सोडा? पानी या सोडा। तो सोडा क्या है? सोडा वही है कि आप क्या कर रहे हो, पानी के अंदर आपने कार्बन डाइऑक्साइड मिला करके लेके आए हो, तो जो पानी के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड मिली हुई है उसी को हम सोडा बोलते हैं। तो आज की पूरी क्लास में हमें मोटे मोटे तौर पे जिस विलयन का अध्ययन करना है वो विलयन है जब हम गैस को मिलाते हैं द्रव के अंदर, और जब गैस को द्रव में मिलाते हैं तो उससे संबंधित जो नियम है उस नियम का नाम है हेनरी भाई साहब का नियम। तो हेनरी भाई साहब का नियम अपन पढ़ेंगे। आप भी पीते हो क्या? ना भाई साहब, माफ करिए, हम नहीं पीते हैं, है ना, हम नहीं पीते हैं। सही है। अगर हम पीते होते तो सुबह नौ बजे क्लास लेने नहीं आ पाते, है ना। समझ रहे हैं बात को आप। पीने वाले जो होते हैं उन्हें न दुनिया का होश होता है न खुद का होश होता है। वो बस उठते हैं, पीते हैं, सोते हैं, फिर उठते हैं, फिर पीते हैं, फिर सोते हैं, फिर उठते हैं, फिर पीते हैं, फिर सोते हैं। लॉकडाउन में देखा नहीं, एक बंदे का इंटरव्यू आया कि भाई अनलॉक वन की प्रक्रिया शुरू हुई, वो भाई साहब पहुंच गए दारू की दुकान पे और वहां जाके बोलते हैं कि आज मैंने ले लिया है दारू का पौवा और एक मैंने ले लिया है मुर्गा, अब मैं उठूंगा, पीऊंगा, खाऊंगा, फिर सोऊंगा, फिर उठूंगा, फिर पीऊंगा, फिर सोऊंगा, फिर उठूंगा, फिर पीऊंगा, फिर सोऊंगा। वो उस तरह के डेडिकेटेड बेवड़े होते हैं। खैर उनके बारे में क्या बात करें, भगवान उनकी आत्मा को शांति दे। आगे बढ़ते हैं अपन। चलिए तो आज की क्लास को शुरू करते हैं, ठोसों की द्रवों में विलेयता। यहां से हम क्लास को शुरू कर रहे हैं। देखो सबसे पहली बात क्या है कि एनसीईआरटी जो है आपकी वो थोड़ा बहुत विलेयता पे फोकस करती है। एनसीईआरटी विलेयता के बारे में बात करती है। तो आज हम विलेयता से ही हमारे डिस्कशन को शुरू करेंगे। ये डिस्कशन ठोस को लेकर के समझाया जाएगा कि जब आप एक ठोस को द्रव के अंदर घोलते हो तो विलेयता को कैसे परिभाषित किया जाता है। उसके बाद ये डिस्कशन धीरे धीरे मुड़ता मुड़ता हेनरी के नियम तक चला जाएगा और जैसे ही डिस्कशन हेनरी के नियम के ऊपर जाएगा आपको फिर एक आध न्यूमेरिकल्स होमवर्क के लिए दिए जाएंगे और इस प्रकार से पूरी प्रक्रिया आगे बढ़ेगी। चलिए शुरू करते हैं। हेडिंग आपके सामने है। मैं आपको एक छोटी सी चीज कहना चाहूंगा प्यारे बच्चों कि जब भी आप इस टॉपिक को पढ़ो तो दिमाग में एक बात रखा करो। जैसे सामने हेडिंग लिखी हुई है, मान लो ठोसों की द्रवों में विलेयता, तो दिमाग में एक चीज लेके आ जाया करो कि ठोस का मतलब जैसे कि नमक, हमारे घर में नमक होता है ना, नमक बोले तो NaCl, कि हमने NaCl को डिसॉल्व कर रखा है, मिला रखा है पानी के अंदर। तो जैसे होता नहीं, अभी मैं आपको बोलूं पिताजी, सुनना ध्यान से, अभी मैं आपको बोलूं पिताजी तो आपके दिमाग में अपने पापा की इमेज बन रही है, बन रही है पापा की इमेज। इसका मतलब यह है कि जैसे ही आपके दिमाग में आपको कोई भी बोलेगा पापा, तो आपके दिमाग में अपने पापा की इमेज बनेगी। मेरे दिमाग में अपने पापा की इमेज बन रही है, आपके दिमाग में आपके पापा जी की इमेज बन रही है। सही है, कल फादर्स डे भी था। तो बात यह है, उसी प्रकार जैसे कोई आपको बोले ठोसों की द्रवों में विलेयता, सीधे दिमाग में एक इमेज बननी चाहिए कि नमक को पानी में घोल रखा है, नमक को पानी में घोल रखा है। अब जो भी डिस्कशन हम करेंगे उसके अंदर आपको यह याद रहेगा कि हाँ, नमक को पानी में घोलते हैं तब क्या-क्या बातें हुई थी, ये सर ने पढ़ाया था। इसको बोलते हैं साइंटिफिक मेथड ऑफ स्टडी, इसको हम बोलते हैं इमेज पैटर्न। हमारा दिमाग इमेज को जल्दी पकड़ता है। चलिए शुरू करते हैं। ठोसों की द्रव में विलेयता को दो प्रकार से व्यक्त करते हैं। विलेयता का सिंपल भाषा में मतलब है घुलना। जैसे आपने मान लो नमक को लिया और नमक को पानी में घोल दिया, मैं उसी एग्जांपल को लेके चलूंगा। अब समझने की कोशिश करना कि परिभाषा कितनी सुंदर बनाई हुई है। विलेयता बोलेंगे किसको, इंग्लिश में बोलते हैं इसको Solubility. तो Solubility को परिभाषित किस प्रकार से करेंगे वो समझने की कोशिश कीजिएगा। देखो, एक निश्चित तापमान पर, निश्चित तापमान पर समझना, निश्चित तापमान का मतलब क्या है, जैसे मान लो आप रसोई में खड़े हो गए, आज बहुत ज्यादा उमस है हमारे यहाँ तो, और बारिश शायद होगी एक दो दिनों में, तो मान लो आपका जो टेम्परेचर है वो 30 डिग्री सेंटीग्रेड है आपकी रसोई का। तो जब तक आप नमक को पानी में घोल रहे होगे उस समय तक तापमान कितना बना रहेगा, 30 डिग्री तापमान बना रहेगा। सही है। तो एक निश्चित तापमान की बात हो रही है। ठोस पदार्थ की वो मात्रा किसमें, ग्राम में, ठोस पदार्थ की ग्राम में वो मात्रा, वो अधिकतम मात्रा जो 100 ग्राम विलायक में घुल सके, उसे उस पदार्थ की विलेयता के नाम से जानते हैं। इतनी सिंपल परिभाषा है कि आपको 100 ग्राम पानी लेना है, ये फिक्स है, 100 ग्राम पानी जो है वो फिक्स है, 100 ग्राम पानी ये इन्होंने फिक्स कर दिया, ये विलायक है ना, पानी क्या है, विलायक है, तो 100 ग्राम पानी फिक्स कर दिया। अब आपको कहा कि मुन्ना घोलना शुरू करो, जितना नमक, जितना नमक, जितना नमक तुम इसके अंदर घोल सकते हो वही तुम्हारी विलेयता कहलाएगी। मान लो तुमने 8 ग्राम नमक घोल पाए, 8 ग्राम के बाद में नमक नहीं घुल रहा, क्योंकि ऐसा होता है जैसे मान लो आप एक निश्चित अमाउंट में पानी ले लो और निश्चित अमाउंट में पानी लेकर के आपने उसके अंदर नमक घोलना शुरू किया, घुलेगा घुलेगा घुलेगा, और नमक डाले जा रहे हो, डाले जा रहे हो, डाले जा रहे हो, डाले जा रहे हो, डाले जा रहे हो। एक ऐसा समय आएगा जब और नमक घुलना बंद हो जाएगा। तो उस समय जितना नमक घुल चुका है जितना नमक घुल पाया है अधिकतम एक निश्चित तापमान पर, उसे हम लोग विलेयता के नाम से जानते हैं, उसे हम लोग विलेयता के नाम से जानते हैं। ऋषभ जी कह रहे हैं कि अगर तापमान बढ़ाएँगे तो क्या होगा प्यारे बच्चों? अगर तापमान बढ़ाओगे तो तापमान को बढ़ाने से क्या होता है? तापमान को बढ़ाने से कभी-कभी विलेयता बढ़ जाती है, तो और ज्यादा शक्कर आप घोल पाओगे, और ज्यादा नमक आप घोल पाओगे। इसलिए अलग-अलग तापमान के ऊपर हमें अलग-अलग विलेयता का पता लगाना पड़ता है। बोलो, आई बात समझ में? सही है, चलो आगे बढ़े। तो एक निश्चित तापमान पर ठोस पदार्थ की ग्राम में वह अधिकतम मात्रा जो 100 ग्राम विलायक में घुल सके उसे पदार्थ की विलेयता कहते हैं। अर्थात विलेयता की इकाई क्या है? ग्राम प्रति 100 ग्राम विलायक। मतलब जैसे मैं आपसे बोलूं कि इस केस में हम 30 डिग्री टेम्परेचर पे मान लो 8 ग्राम नमक को ही 100 ग्राम पानी में घोल पाए, तो पता है इसकी विलेयता को कैसे लिखेंगे? इसकी विलेयता लिखेंगे 8 ग्राम प्रति 100 ग्राम और उसके बाद कॉमा करके तापमान लिख देंगे 30 डिग्री सेंटीग्रेड। तो इसको देखते ही समझदार व्यक्ति समझ जाएगा कि आपने ये लिखा है कि 30 डिग्री तापमान के ऊपर 100 ग्राम पानी के अंदर अपन केवल और केवल अधिकतम 8 ग्राम नमक को घोल सकते हैं। ये इसका मतलब है। जिसको मतलब समझ में आ जाए तुरंत प्रभाव से यस लिखे, जैसे कमेंट सेक्शन में यस या मक्खन आएगा हम आगे बढ़ जाएँगे। ठीक है, चलो। ये प्रति ये इकाई प्रायः प्रयोगात्मक कार्यों में प्रयुक्त की जाती है। मतलब होता यह है कि जब हम प्रैक्टिकल्स वगैरह कर रहे होते हैं तो हम इस यूनिट को काम में लेते हैं, जो अभी आपने देखी। सैद्धांतिक अथवा गणनात्मक कार्यों में विलेयता को मोल प्रति लीटर में भी व्यक्त किया जाता है। मतलब ये कहने का मतलब क्या है कि भाई एक लीटर आप ले लो, एक लीटर के अंदर जितने भी मोल आप जोड़ पाओ जो घुल सकते हैं उसे हम लोग मोल प्रति लीटर के नाम से जानेंगे। मोटी मोटी बात बच्चों को समझ में आनी चाहिए कि भाई एक छोटा सा विलायक आपके पास है, उस विलायक के अंदर अधिकतम मात्रा में जितना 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 हो सके विलय आप मिला सको उस एक पर्टिकुलर तापमान पे, उसी को हम लोग जो है विलेयता के नाम से जानते हैं, Solubility के नाम से जानते हैं। सुनने में भी अच्छा लगता है विलेयता, विलय होने की क्षमता, विलेयता, Solubility, सॉल्युबल होने की एबिलिटी, इस प्रकार से इसको अपन देख सकते हैं। ठीक है, आगे बढ़े, चलो। अब देखो सुंदर सुंदर परिभाषाएँ सुंदर सुंदर स्लाइड्स के ऊपर आपके लिए है, बनाई गई हैं। हमारी टीम बहुत मेहनत करती है, आप लोगों की रात रात भर बैठ के स्लाइड्स बनाती है। आपको बस एक लाइक सब्सक्राइब शेयर करना होता है और उससे हमारी टीम का, हम सबका मोटिवेशन बढ़ता है। अतः एक निश्चित तापमान पर ठोस पदार्थ के मोलों की वह अधिकतम संख्या, एक निश्चित तापमान पर, शब्द को पकड़ो, एक निश्चित तापमान पर ठोस पदार्थों के मोलों की वह अधिकतम संख्या जो एक लीटर विलयन में घुल गई हो, उसे उस पदार्थ की विलेयता कहते हैं। चाहो तो आप ग्राम वाले फॉर्मेट में आंसर कर दो, चाहे आप इसे इस विलेयता वाले फॉर्मेट में, मतलब मोल प्रति लीटर वाले में आंसर कर दो, एक ही बात है। वे विलयन जिनमें पदार्थ की अधिकतम मात्रा घुली उन्हें संतृप्त विलयन कहा जाता है।
संतृप्त। 100 ग्राम पानी के अंदर 30 डिग्री सेंटीग्रेड पे जितना नमक घुल सकता था घुल गया। अब उसकी आत्मा शांत हो गई, भाई इससे ज्यादा नमक को मैं बर्दाश्त नहीं कर सकता। तो उस समय कहा जाएगा कि तुम संतृप्त हो गए हो, और उसे कहा जाएगा संतृप्त विलयन। आ गई बात समझ में? बहुत सिंपल है ना, मजे लेके पढ़ाई करो ना यार, क्यों परेशान होते हो। आगे देखो, संतृप्त विलयन में उसी तापमान पर, शब्द बहुत प्यारे होते हैं साइंस में, संतृप्त विलयन में हम उसी तापमान पर और अधिक विलेय को नहीं घोल सकते। उस तापमान से ज्यादा तापमान होगा, तापमान बढ़ाओगे तो कहीं चांस है कि आप और विलेय जोड़ सको, बाकी उस तापमान पर अगर संतृप्त विलयन बन गया है तो आप उससे ज्यादा विलेय को जोड़ नहीं सकते हो। मक्खन, आगे बढ़ते हैं। यह प्रेक्षित किया गया है। अब सुनो, एक बहुत बड़ा नियम है, समान समान को घोलता है, समान समान को घोलता है। कमेंट सेक्शन में फटाफट सभी बच्चे लिख देंगे जल्दी से, समान समान को घोलता है, समान समान को घोलता है, समान समान को घोलता है, समान समान को घोलता है। इंग्लिश में बोलते हैं इसको like dissolve like concept, like dissolve like concept. क्या मतलब है इसका? देखो ये पाया गया है, ये तो हमेशा पाया गया है। आपके दोस्त कौन बनेंगे? आपके दोस्त वो बनेंगे जो आपके जैसे होंगे। सही बात है, जैसा आपका नेचर है वैसे ही आपके दोस्त का नेचर हुआ तो ठीक है। अगर आपका नेचर और आपके दोस्त का नेचर अलग-अलग है तो वो दोस्ती लंबी नहीं चल सकती। आप एक दूसरे के जैसे होंगे तो एक दूसरे के साथ लंबे समय तक रहेंगे, और अगर एक दूसरे के साथ इतने अच्छे हो गए कि आप एक दूसरे के साथ बिल्कुल एक जैसे हो, आप दोनों की बॉन्डिंग बहुत अच्छी है, आप दोनों के विचार बहुत अच्छे मिलते हैं, तो आप जीवन साथी भी बन सकते हो, बाद में जाकर के आपकी शादी भी हो सकती है। वो पराकाष्ठा है आपके प्रेम की, ठीक है। तो कहने का मतलब यह है कि लाइक डिसॉल्व लाइक कॉन्सेप्ट का मतलब है कि विलेय विलायक में भी प्यार मोहब्बत देखी जाती है। अगर विलेय और विलायक एक ही जैसा है, विलेय विलायक में प्यार मोहब्बत देखने को मिल रही है, इसका मतलब वो आसानी से घुलेगा। और प्यार मोहब्बत का पता कैसे चलेगा? जब वो दोनों एक जैसे होंगे। तो ये कह रहा है जैसे ध्रुवीय पदार्थ ध्रुवीय विलायकों में घुलना पसंद करते हैं और अध्रुवीय पदार्थ जो है वो अध्रुवीय विलायकों में घुलना पसंद करते हैं। ध्रुवीय अध्रुवीय क्या होता है सुनो, जैसे NaCl है, नमक, NaCl में Na plus और Cl minus होता है। आप जल के बारे में जानते हो, मैं ये मान के चल रहा हूं कि आपने अपने पुराने जीवन काल में अर्थात ग्यारहवीं में थोड़ी बहुत पढ़ाई तो की होगी। ऑक्सीजन की विद्युत ऋणात्मकता ज्यादा होने के कारण वो क्या करता है, ये जो हाइड्रोजन है ना, इस हाइड्रोजन के साथ जो इलेक्ट्रॉनों की साझेदारी उसने कर रखी है, ये जो ऑक्सीजन है इसने इस हाइड्रोजन से इलेक्ट्रॉनों की साझेदारी जो कर रखी है, उन इलेक्ट्रॉन को थोड़ा सा वो अपने पास खींच लेता है, मतलब चीटिंग करता है, चीटिंग चीटिंग करके इलेक्ट्रॉन्स को थोड़ा सा अपने पास शिफ्ट कर लेता है, क्योंकि इसका जेफ बहुत ज्यादा होता है। ये सब हमने लास्ट क्लास में पढ़ा था, लास्ट क्लास मतलब इलेवेंथ क्लास में पढ़ा था। तो उससे क्या होता है, ऑक्सीजन पार्शियल ऋणात्मक और हाइड्रोजन जो है वो पार्शियल धनात्मक बन जाता है। अब आप समझने की कोशिश करो, अगर आप नमक को, अगर आप नमक को पानी में डालोगे तो पानी में डालते ही नमक जो है वो Na plus और Cl minus में बढ़ जाएगा। अगर Na plus और Cl minus में बढ़ गया तो Na plus का स्वागत कौन करेगा? जल का ऑक्सीजन, क्योंकि Na plus है, ऑक्सीजन पार्शियल ऋणात्मक है, वो बोलेगा आओ सजना बैठ के बातें करते हैं। ऐसे ही जो Cl minus है इसका स्वागत कौन करेगा? H plus करेगा, बोलेगा स्वागत है हमारे दरबार में, आइए आप नेगेटिव हम पॉजिटिव, आइए बैठते हैं, मिलके बैठेंगे दो यार, वो वाली बात है। तो यहाँ पे अगर NaCl पानी के अंदर जाएगा तो NaCl का भरपूर स्वागत होगा, भरपूर स्वागत होगा ढोल नगाड़ों के साथ में। तो NaCl बोलेगा भाई इतना अच्छा स्वागत है, मैं तो यहाँ से जाऊंगा ही नहीं। क्यों ऐसा हुआ? क्योंकि ये भी ध्रुवीय था, ये भी ध्रुवीय था, दोनों के बीच में आकर्षण वगैरह हो गया, इसलिए बोलते हैं कि ध्रुवीय विलायक जो है ध्रुवीय विलायक के अंदर ही घुलना पसंद करता है। अब जैसे नेफ्थलीन है, तो नेफ्थलीन का एग्जांपल दिया हुआ है। नेफ्थलीन के अंदर किसी प्रकार का कोई प्लस माइनस है ही नहीं, नेफ्थलीन के अंदर किसी प्रकार का कोई प्लस माइनस नहीं है, इसमें कोई आवेश नहीं है। अब अगर ये पानी के अंदर घोलने की कोशिश करोगे ना तो पानी बोलेगा कौन तुम, कौन, तुम्हारे पास कोई आवेश ही नहीं है, मेरे पास तो प्लस और माइनस है, तुम्हारे पास कोई आवेश नहीं है, भागो यहां से। तो इसका मतलब नेफ्थलीन जो है वो पानी में नहीं घुल पाएगा। नेफ्थलीन ऐसे किसी विलायक में घुलेगा जैसे कि बेंजीन। बेंजीन बोलेगा जिसका कोई नहीं होता उसका बेंजीन होती है केमिस्ट्री में। तो अब पानी ने भगा दिया क्योंकि नेफ्थलीन के पास कोई चार्ज नहीं है, तो नेफ्थलीन जाएगा बेंजीन के पास, बेंजीन बोलेगा भाई मैं भी तेरे जैसा ही हूं, तेरे पास भी कोई चार्ज नहीं है, मेरे पास भी कोई चार्ज नहीं है, एक गरीब का सारा दूसरा गरीब ही बनता है। तो ये नेफ्थलीन जाकर के इसके अंदर घुल जाएगा। मतलब ध्रुवीय ध्रुवीय में घुलता है और अध्रुवीय अध्रुवीय में घुलता है। इसी को बोलते हैं लाइक डिसॉल्व लाइक कॉन्सेप्ट, समान समान को घोलता है वो वाला कॉन्सेप्ट। यही सब यहाँ पे लिखा हुआ है। अब ये चेक करते हैं कि तापमान बढ़ाने पर क्या होता है, है ना। तापमान बढ़ाने पर जो विलेयता है वो बढ़ती है कि कम होती है। मतलब मैंने क्या किया, 30 डिग्री तापमान के ऊपर पानी के अंदर नमक को घोलना शुरू किया, नमक घुलता गया, घुलता गया, घुलता गया, घुलता गया, घुलता गया, घुलता गया। एक समय ऐसा आया नमक ने घुलना बंद कर दिया। मैंने कहा ये संतृप्त विलयन हो गया। अब उस संतृप्त विलयन को लेकर के मैंने गैस के ऊपर चढ़ा दिया। क्या उस संतृप्त विलयन को लेकर के गैस पर चढ़ाने पर अब मैं और नमक उसके अंदर घोल सकता हूं क्या? देखते हैं। ठोसों की विलेयता तापमान से प्रभावित होती है। अधिकांश ठोसों की विलेयता ताप बढ़ाने पर बढ़ती है, परंतु कुछ ठोसों की विलेयता ताप बढ़ाने पर घटती भी है। अब आप बोलोगे सर पता कैसे चलेगा बढ़ रहा है कि घट रहा है? उसके लिए होता है ला शातलीय नियम। ला शातलीय नियम जो है उसके हिसाब से अपन चेक करेंगे। अब ये जो नियम जिनको भी पता है, नहीं पता है मैं बताता हूं। यदि किसी विलेय को विलायक में घोलने पर ऊष्मा अवशोषित होती है तो ताप बढ़ाने पर उस विलेय की विलेयता बढ़ती है। अब इसका क्या मतलब है मैं आपको क्लियर करता हूं। जैसे मान लो आपने विलेय के अंदर, अब इसके लिए भी इलेवेंथ क्लास पढ़ी होना बहुत जरूरी है। जैसे मान लो आपने विलेय के अंदर विलायक को मिलाया और विलेय प्लस विलायक बराबर विलयन बना, ठीक है। अब इसमें दो केस हो सकते हैं ना। पहला केस क्या हो सकता है बच्चों कि भाई ऊष्मा लगी, मतलब विलेय प्लस विलायक प्लस थोड़ी बहुत ऊष्मा लगी और उस ऊष्मा से आपका विलयन बन करके तैयार हुआ। या फिर कभी-कभी ऐसा भी होता है, दो ऑप्शन हैं इसमें, हमेशा दो ऑप्शन रहते हैं। कभी-कभी ऐसा भी होता है कि आपका विलेय है, आपने उसके अंदर विलायक को मिलाया, उससे विलयन बना और ऊष्मा बाहर निकल गई, ये भी एक पॉसिबिलिटी है। मतलब ऊष्मा, ऊष्मा अवशोषित हो गई, यहां पर ऊष्मा लगी है इस काम में, विलयन बनने के काम में, ये एक केस हो सकता है। और दूसरा केस हो सकता है कि ऊष्मा बाहर निकली हो। अब दोनों केसों में अलग-अलग प्रभाव पड़ेगा तापमान को बढ़ाने पर। ध्यान सुनिएगा कैसे तापमान बढ़ाने का प्रभाव। देखो एक चीज मैं आपको क्लियर कर दूं कि एक बंदा था बहुत महान जिसका नाम था ला शातलिए, ली चैटलियर इंग्लिश में बोलते हैं, एल ई ली चैटलियर। इनके बारे में ज्यादा मुझे नहीं पता कि कहां से थे क्या थे, बट इन्होंने एक नियम दिया था। वो नियम क्या था कि जब विलेय और विलायक आपस में घुल चुके हैं और विलयन बन चुका है, उसके बाद सब कुछ हो चुकी है प्रक्रिया, आपको जितना नमक पानी में घोलना था आपने घोल दिया, और उसके बाद जो है नमक पानी के अंदर घोल दिया, घुल के रेडी हो गया वो। अब रेडी होने के बाद जो है, अब आप क्या चाह रहे हो, अब आप, आपने नमक पानी में घोल दिया है, सब कुछ तैयार है बिल्कुल। अब आप बाहर से उसके ऊपर कीड़े कर रहे हो। कीड़े करने का मतलब हो सकता है आप तापमान बढ़ा दो, हो सकता है आप तापमान कम कर दो, हो सकता है आप विलेय बढ़ा दो, हो सकता है आप विलेय कम कर दो, हो सकता है आप विलायक बढ़ा दो, हो सकता है विलायक कम कर दो। तो ले शातलीय नियम ये बोलता है कि जब भी आपने अपना एक साम्यावस्था प्राप्त कर ली है, एक्चुअल वर्ड जो है यहाँ पे वो वर्ड क्या है, साम्यावस्था। तो ली चैटलियर भाई साहब ये बोलते हैं कि जब आपने एक बार साम्यावस्था प्राप्त कर ली है तो साम्यावस्था प्राप्त करने के कारण अल्कोहल अध्रुवीय नहीं है। ऋषभ बेटा, अल्कोहल अध्रुवीय नहीं है, अल्कोहल अध्रुवीय नहीं है, C H three O H, oxygen partial negative, hydrogen partial positive, ध्यान रखो इस बात को। हाँ तो मैं यहां था। तो विलेय विलायक जब विलयन बनाएगा तो उस समय जब साम्यावस्था आ चुकी है, साम्यावस्था का मतलब होता है बैलेंस। अब पुरानी क्लासें आपकी नहीं पढ़ी हुई है, मुझे रिवाइज करवाना पड़ता है, इसलिए थोड़ा समय खराब होता है। बैलेंस, बैलेंस का मतलब क्या है कि विलेय जितना विलायक के अंदर घुलना था घुल चुका और उससे आपका विलयन बन चुका है।
इसके बाद, साम्यावस्था के बाद आपने जो कुछ भी लिया, ये एक बच्चा है यूनिक सौरभ नाम से, बोला आप पीपीटी बना के मत लाया करो बेटा, इस पीपीटी के अंदर एक आदमी की बारह घंटे की मेहनत लगती है। आप क्यों अपने आप को इतना बड़ा मानते हो कि आप यहाँ पे आके ये बोल सकते हो कि पीपीटी बना करके मत लाया करो? क्या करते हो यार तुम लोग, पढ़ाई पे ध्यान दो ना। कमेंट पे कमेंट किया जाए, परमानेंट ब्लॉक कर दूँगा मैं आपको चैनल से, क्या मतलब निकलेगा फिर? चुपचाप पढ़ाई कर लो अपनी, अच्छे से मेहनत कर लो। जो लोग आपके लिए मेहनत कर रहे हैं दिन रात, उनकी मेहनत को कम से कम चैलेंज तो मत करो। आपको नहीं पढ़ना चाहिए आप यहाँ से, हैं पीपीटी बना करके मत लाइए। तो क्या ऐसे पढ़ाऊं सूखा क्लास के अंदर, या लिखता रहूँ हर एक चीज को, टाइम खराब करता रहूँ? जो चीज तीन घंटे में पढ़नी है उसको एक घंटे में पढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं, आप बोलो नहीं सर एक घंटे से चार घंटे में पढ़ाओ। अजीब अजीब बच्चे हो, समझ में कम इसलिए आ रहा है क्योंकि आप ध्यान नहीं दे रहे हो, चांस ही नहीं है। इतना आसान टॉपिक अगर आपके समझ में नहीं आ रहा है, मतलब आपने बचपन में सच में कोई मेहनत नहीं करी है। ध्यान दीजिए अब यहां पर, और इस तरह के कमेंट ना करें तो बेहतर रहेगा। ध्यान दो इधर, जब विलेय विलायक के अंदर मिलता है, सुनना ध्यान से मेरी बात, जब विलेय विलायक में मिलकर के विलयन बनाता है तो एक साम्यावस्था आ जाती है, एक बैलेंस आ जाता है। बैलेंस आने से क्या होता है वो समझिए। बैलेंस आने के बाद में अगर आपने कोई भी कीड़े किए, कोई भी कीड़े किए अभिक्रिया में, तो अभिक्रिया उसका विरोध करेगी। कीड़े करने का मतलब बताया मैंने आपको, विलेय बढ़ा सकते हैं, विलायक बढ़ा सकते हैं, वगैरह वगैरह। अब देखो, ये आपकी एक अभिक्रिया है जिसके अंदर विलेय प्लस विलायक प्लस ऊष्मा से विलयन बन रहा है, और ये वो अभिक्रिया जिसमें विलेय विलायक के मिलने से ऊष्मा मुक्त हो रही है। मान लेते हैं आपने तापमान को बढ़ाया इधर, अभिक्रिया उस तरफ जाएगी जहाँ वो आपका विरोध कर सके। ये इलेवेंथ क्लास में आपने पढ़ा होगा, ले शातलिए का नियम। यहाँ पर आपने तापमान को बढ़ाया, अभिक्रिया उस तरफ जाएगी जहाँ तापमान कम कर सके। अब खुद अपना दिमाग लगाइए, लेफ्ट हैंड साइड में तो ऑलरेडी तापमान है, राइट हैंड साइड में तापमान नहीं है, तो अगर आपकी अभिक्रिया सीधे हाथ की तरफ जाती है तो जो तापमान आपने बढ़ाया है उस तापमान को काम में लेकर के विलयन बना देगी और तापमान बढ़ेगा नहीं। और इनकेस अगर आपकी अभिक्रिया पीछे जाती है तो और ज्यादा तापमान बनने लगेगा। इसका मतलब यह हुआ कि जब हम तापमान को बढ़ाते हैं, जब हम तापमान को बढ़ाते हैं, जब हम तापमान को बढ़ाते हैं, तो उस समय क्या होता है, तापमान को बढ़ाने पर हम ये पाते हैं इस केस में कि अभिक्रिया तापमान को कम करना चाहती है। अभिक्रिया तापमान को कम करने के लिए उस तरफ जाना पसंद करती है जिस तरफ तापमान नहीं हो। तो सीधे हाथ की तरफ तापमान नहीं है तो अभिक्रिया सीधे हाथ की तरफ जाएगी। अगर अभिक्रिया सीधे हाथ की तरफ जाएगी तो आपका विलयन और ज्यादा बनेगा। विलयन और ज्यादा बनने का मतलब है आपका विलेय जो है वो विलायक के अंदर और ज्यादा घुलेगा।
ये बात समझ में आई? अब आप पढ़ो यहाँ से कि यदि किसी विलेय को विलायक में घोलने पर ऊष्मा अवशोषित होती है, ऊष्मा अवशोषित हो रही है, ले रहा है ऊष्मा को वो, तो ताप बढ़ने पर उस विलेय की विलेयता बढ़ती है। जैसे एग्जाम्पल आपके सामने है कि भाई NH4NO3 को, KNO3 को, NaNO3 को, NH4Cl को अगर आप घोलोगे तो विलेयता बढ़ेगी, क्योंकि इन पदार्थों का जलीय विलयन बनना ऊष्मा शोषी प्रक्रम है। ऊष्मा शोषी मतलब ऊष्मा इसके अंदर जुड़ रही है। और मान लो इसका उल्टा हो, ऊष्मा बाहर निकल रही हो, इस केस में अगर आपने तापमान को बढ़ाया तो अभिक्रिया उस जगह जाना पसंद करेगी जहाँ पे तापमान कम हो। भाई अभिक्रिया तो आपका उल्टा ही करती है ना, जो भी आप करते हो अभिक्रिया उसका उल्टा करती है। तो आप तापमान को बढ़ाने की कोशिश कर रहे हो, अभिक्रिया उस तरफ जाएगी जहाँ पे तापमान कम हो। तो अभिक्रिया किस तरफ जाना पसंद करेगी? अभिक्रिया उस तरफ जाएगी जहाँ तापमान नहीं दिख रहा हो, तापमान पीछे की तरफ नहीं दिख रहा है, तो अभिक्रिया पीछे जाने की कोशिश करेगी। और अगर अभिक्रिया पीछे जाती है तो विलयन से क्या बनेगा? विलेय और विलायक। जबकि इसका मतलब ये हुआ कि जो घुला हुआ विलयन है, जो घुला हुआ विलेय है, वो भी हट जाएगा, और इसका मतलब जो विलेयता है उसके मान में क्या आएगी? कमी आएगी। तो ये मोटी मोटी बात समझ में आती है आपके। तो यही सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि विलेय विलायक को मिलने पर अगर ऊष्मा अवशोषित हो रही है और विलयन बन रहा है तो ऐसे केस में तो फायदा मिलेगा आपको तापमान बढ़ाने का, और ज्यादा विलेय को आप घोल पाओगे। और अगर ऊष्मा बाहर निकल रही है, ऊष्मा क्षेपी प्रक्रम और ऊष्मा शोषी दो प्रक्रम होते हैं, अगर ऊष्मा क्षेपी प्रक्रम है तो ऐसे केस में आपको ये देखने को मिलेगा कि तापमान का प्रभाव उल्टा पड़ेगा, अच्छा प्रभाव नहीं पड़ेगा। ठीक है, आगे बात समझ में वापस समझा दिया है मैंने, पूरी कहानी आपको अच्छे से क्लियर हो गई होगी। सबको अच्छे से ये बात समझ में आ जानी चाहिए कि अगर ऊष्मा आपकी लग रही है विलयन बनने में और फिर आपने तापमान बढ़ाया तो अभिक्रिया आपका विरोध करने के लिए उस तरफ जाएगी जहाँ तापमान कम है या नहीं लिखा हुआ है, तापमान सीधे आप पे नहीं लिखा हुआ है, अभिक्रिया आगे की तरफ भागेगी। और आपका आगे की तरफ जाने का मतलब विलयन और बनेगा। मक्खन लिखो जो फटाफट कमेंट सेक्शन में अगर समझ में आ गया है तो। और अगर इस केस में देखें जहाँ पे ऊष्मा राइट हैंड साइड में लिखी हुई है, इधर लिखी हुई है, अब इस केस में आप तापमान को बढ़ाओगे तो अभिक्रिया उस तरफ जाना पसंद करेगी जहाँ तापमान नहीं है, तो तापमान किस तरफ नहीं है, पीछे की तरफ नहीं है, तो अभिक्रिया पीछे की तरफ जाएगी। और अगर अभिक्रिया पीछे जाती है तो विलयन से बनेगा विलेय और विलायक, और ऐसे केस के अंदर समस्या बहुत ज्यादा गहरी हो जाएगी। एक बार और समझा दिया है मैंने बातों ही बातों में, उम्मीद करता हूं कि अब तो मक्खन हो ही गया होगा और अब बातें समझ में आ गई होंगी। लैंग्वेज प्लस प्लस थ्योरी से आपको ये पता चलता है कि एग्जाम में लिखना कैसे है, है ना। नहीं तो आपको, आप लोग ये शिकायत करते हो कि सर आप केवल समझा देते हो, परिभाषाएँ नहीं लिखाते हो। उस शिकायत को सोच करके हम लोगों ने पीपीटी वगैरह बनवाना शुरू किया। अब कुछ बच्चे कमेंट करें कि पीपीटी मत बनाओ, इसका मतलब ये है कि हम लोग कुछ भी हो उसका हमें विरोध ही करना है, है ना, हमें उस चीज का विरोध ही करना है। बट मुझे पता है कि अधिकतम बच्चे इस प्रकार के हैं जो इन चीजों को पसंद कर रहे हैं और आपके कमेंट से वो चीज दिखती है। तो मैं, मैं बहुसंख्यता की तरफ जाता हूं, मैं उन बच्चों को देख करके पढ़ाऊंगा जो खुश हैं, ठीक है।
अब अपन आगे बढ़ते हैं, ध्यान से देखिए, इस पॉइंट को पकड़ने की कोशिश कीजिएगा। यदि किसी विलेय को विलायक में घोलने पर ऊष्मा मुक्त होती है, मैंने वो जो बात समझाई ना आपको, जो बात मैंने आपको अभी समझाई वो लैंग्वेज में लिखी हुई है कि यदि किसी विलेय को विलायक में घोलने पर ऊष्मा मुक्त होती है तो ताप बढ़ाने पर उस विलेय की विलेयता घटती है। मतलब ये वो वाला केस है कि जब आपका विलेय प्लस विलायक इज इक्वल टू, मतलब इसको ऐसे बनाते हैं, विलयन प्लस ऊष्मा। तो ऐसे केस में क्या होता है, जब अपन ऐसे केस में तापमान बढ़ाते हैं ना, तो ऐसे केस में तापमान बढ़ाने पर अभिक्रिया पीछे की तरफ आती है। ऐसे अभिक्रिया पीछे की तरफ आती है। क्यों पीछे की तरफ आती है? क्योंकि तापमान बढ़ा रहे हो, अभिक्रिया तापमान को कम करने जाती है, कम करने के चक्कर में पीछे भागती है। एग्जाम्पल, जब कैल्शियम ऑक्साइड कैल्शियम कार्बोनेट को अपन घोलते हैं तो उनकी विलेयता जो है वो घटती है, क्योंकि इन पदार्थों का जलीय साम्यावस्था पर जो अभिक्रिया है वो कैसी है, ऊष्माक्षेपी। ये अभिक्रिया कौन सी है, ऊष्माक्षेपी। ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया वो होती है जिसके अंदर ऊष्मा मुक्त होती है, उसे हम लोग ऊष्माक्षेपी बोलते हैं। Butter gold biscuit, very good. आगे बढ़े, चलो अब आप ध्यान से देखना, ये परिभाषा है, इस परिभाषा को ध्यान से समझना जरूरी है। ये परिभाषाएं एग्जाम वगैरह में पूछ लेते हैं कभी-कभी। कुछ जलयोजित पदार्थों की विलेयता एक निश्चित तापमान तक ही बढ़ती है, फिर घटती है। ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि इनके विभिन्न क्रिस्टलीय रूपों का विलेयता वक्र अलग-अलग होता है और जिस ताप पर दोनों वक्र मिलते हैं उसे संक्रमण ताप के नाम से जाना जाता है। इस चीज को अपन होल्ड करके रखते हैं क्योंकि जब सही समय आएगा तब मैं आपको ये चीज पूरी तरह से वापस समझाऊंगा, क्योंकि क्रिस्टल के बारे में पढ़ने का समय धीरे-धीरे थोड़ा टाइम बाद आएगा। तो जैसे ही क्रिस्टल का टाइम आएगा हम इस पूरी कहानी को वापस से एक बार समझेंगे, क्योंकि बिना क्रिस्टल के ज्ञान के अगर आप इसको समझने की कोशिश करोगे तो आपको उतना क्लियर नहीं होगा। अब मैं आपसे एक छोटा सा सवाल पूछूं, क्वेश्चन पूछूं आपसे एक, उस क्वेश्चन का जवाब दोगे आप मुझे अच्छे से? ये होल्ड रखते हैं अपन, है ना, इसको मैं समय आने पर अच्छे समझाऊंगा क्योंकि मुझे आपको क्रिस्टल रूपों का विलेयता वक्रता कर्व समझाना है, तो उसके बाद अपन इस पे आएंगे। मुझे इस बात का जवाब दोगे आप लोग, छोटी सी बात है, ज्यादा बड़ी बात नहीं है, कि दाब का कोई प्रभाव पड़ सकता है क्या? मतलब जैसे एक गिलास है, क्वेश्चन समझना, इस गिलास के अंदर पानी है, हमने क्या किया, इसके अंदर नमक मिलाया, 30 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान पे क्या हुआ, 100 ग्राम पानी था, हम नमक को घोलना शुरू किया, शुरू किया, शुरू किया, शुरू किया, नमक घुलता गया, घुलता गया, घुलता गया, घुलता गया। एक समय ऐसा आया जिसके बाद नमक ने घुलना बंद कर दिया और वो नमक का मान था 8 ग्राम।
अब आठ ग्राम नमक जो है वो हम पानी के अंदर घोल चुके हैं। सौ ग्राम पानी के अंदर आठ ग्राम नमक घुल चुका है। अब और ज़्यादा नमक हम नहीं घोल पा रहे हैं। अब इस समय मैं आपसे सवाल पूछ रहा हूँ कि अगर आप संतृप्त विलयन बना चुके हो, उसके बाद अगर आप ऐसे पिस्टन विस्टन लगा करके ऊपर से दाब लगाओगे तो क्या दाब को लगाने से और ज़्यादा नमक हम घोल पाएँगे? क्या दाब को लगाने से और ज़्यादा नमक घोलना संभव होगा? सोच करके जवाब दो। क्या दाब को दाब को लगाने पर कोई प्रभाव पड़ेगा? देखो, दाब को लगाने पर कोई प्रभाव पड़ेगा या नहीं पड़ेगा, ये हम कैसे सोच सकते हैं? जब हमारे दिमाग में ये बात रहे कि दाब लगाने से अगर ठोसों पर कोई प्रभाव पड़ता हो या द्रवों पर कोई बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ता हो तो विलेयता के अंदर फ़र्क आएगा। हम ज़बरदस्ती अगर हमारे प्रेशर लगाने से ठोस जो है वो घुल सके पानी के अंदर तो प्रभाव आएगा। परंतु हमको पता है कि ठोस के ऊपर द्रव का कोई प्रभाव पड़ता ही नहीं है, दाब का कोई प्रभाव पड़ता ही नहीं है। ठोस को आप दबा थोड़ी सकते हो, असंपीड़ीय होते हैं ठोस। ठोस को दबाना, ठोस को कंप्रेस करना संभव नहीं है। तो ठोस जो है वो असंपीड़ीय होते हैं। तो ठोस का असंपीड़ीय होने का मतलब क्या है? उसको आप दबा नहीं सकते हो। तो अगर आप ठोस को दबा नहीं सकते हो तो इसका मतलब ये हुआ कि वहाँ पर आप इस बात का विशेष ध्यान रखें कि ठोसों पर दाब का कोई प्रभाव नहीं पड़ना चाहिए। वही आंसर है कि ठोसों की द्रवों में विलेयता पर दाब का कोई सार्थक प्रभाव नहीं होता, क्योंकि ठोस और द्रव दोनों ही अत्यधिक असंपीड़ीय होते हैं। ना हम ठोस को दबा सकते हैं, ना हम द्रव को दबा सकते हैं। अतः दाब पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। दाब को बढ़ा भी दोगे तो भी विलेयता के ऊपर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। दाब को बढ़ाने पर भी आपको किसी प्रकार का कोई चेंजेस देखने को यहाँ पे ऑब्जर्व नहीं होगा। यही बात आपको समझनी है, यही बात आपको याद रखनी है। क्लियर? आगे बढ़े, चलो। अब गैसों की द्रवों में विलेयता की हम बात करते हैं और गैसों में द्रव्यों की विलेयता की बात करते हुए आगे बढ़ते हैं। ध्यान से अब आपको समझना है, सब कुछ अच्छे से सुनते चलिए। देखो, इसमें बहुत से ऐसे पॉइंट्स भी आएँगे जो आपके इतने ज़्यादा काम के नहीं है, बट एनसीईआरटी उन पॉइंट्स को कवर करती है, तो मैंने वो पॉइंट ले लिया है ताकि आपको समझ में आ जाए और कभी भी आपको ऐसा फील नहीं हो कि हमने कोई टॉपिक छोड़ा है। ठीक है, हम इस तरह से पढ़ रहे हैं। गैस को जब कभी भी आप द्रव में घोलोगे तो सबसे पहले तो याद रखें कि हम जब भी किसी गैस को द्रव में घोलते हैं तो क्या ऐसा प्रकृति में होता है? सबसे पहले तो ये देखते हैं कि गैस को द्रव में घोलना क्या प्रकृति के अंदर ऐसा कुछ नजर आता है? समझते हैं, गैस को द्रव में घोलना प्रकृति में नजर आता है क्या?
हाँ जी, तो मैं कहा था कि जब गैस द्रव में घुली हो, ऐसा हमें प्रकृति में कहीं देखने को मिलता है क्या? जी हाँ, बिल्कुल देखने को मिलता है। कहाँ देखने को मिलता है मैं समझाता हूँ। आप नोटिस करो, पानी के अंदर मछली जल की रानी रहती है, तो जो मछली है उस मछली को कहाँ से मिलती है ऑक्सीजन? मछली जो पानी के अंदर है, मछली जो पानी के अंदर है उसको ऑक्सीजन कहाँ से मिलती है? तो पानी के अंदर ऑक्सीजन घुली हुई होती है, उसी ऑक्सीजन का प्रयोग जो है मछली करती है। इसका मतलब ये हुआ कि पानी अपने आप में एक द्रव हुआ, ऑक्सीजन अपने आप में एक गैस हुई। इसका मतलब ऑक्सीजन जो है पानी के अंदर घुली हुई है, मतलब गैसें जो है वो द्रव के अंदर घुलती हैं, गैसें द्रव के अंदर विलय होती हैं। ये बात एकदम सही है, इसके अंदर किसी प्रकार की कोई मिलावट नहीं है। O2 अगर पानी में नहीं होगी तो मछली मर जाएगी यार, जिंदा कैसे रहेगी मछली? सही है। अब समझने वाली बात यह है कि जब कोई गैस पानी में घुलती है या कोई भी गैस को हम पानी में घोलते हैं तो वो हम कैसे कर सकते हैं, ध्यान समझना। देखो, ये मान लो आपका द्रव है, ये आपकी गैस है। गैस के जो अणु हैं वो द्रव की सतह के ऊपर प्रेशर लगाते हैं, दाब। तो ये जो गैस के अणु हैं उनको जब दाब के साथ में आप द्रव की सतह पर लेकर के आओगे, तो जब द्रव की सतह पर गैसें हैं और आपने ऊपर से दाब लगा दिया तो वही गैसें जो हैं द्रव के अंदर घुलना शुरू हो जाएँगी, क्योंकि आपको अच्छे से पता है कि गैस के ऊपर दाब का, प्रेशर का प्रभाव पड़ता है। गैसें संपीड़ीय होती हैं, प्रेशर की सहायता से जो है आप गैस को घोल सकते हो। वापस से एक बार, जब आपको किसी द्रव के अंदर, जब आपको किसी द्रव के अंदर घोलना हो, जब आपको किसी द्रव के अंदर घोलना हो तो ऐसे केस में आप गैस को द्रव में घोलना चाहो, कभी आपका मन करे कि आपको गैस को द्रव के अंदर घोलना है, तो उसका बहुत सिंपल सा तरीका है। और वो सिंपल सा तरीका क्या है कि आपको ज्यादा कुछ नहीं करना, बस आपको प्रेशर लगाना है। जितना प्रेशर लगाओगे उतना ज्यादा गैस को पानी में पाओगे। अब इसका एक ऐसा एग्जाम्पल दो कि जरा मजा ही आ जाए जीवन का, तो वो एग्जाम्पल आपके सामने रखता हूं जिससे आप जीवन का मजा ले पाओगे। ई भैया, इस सोडे वाले भैया को जानते हो? ये सोडे वाले भैया क्या करते हैं? नींबू सोडा पीना सबको पसंद होगा, और नींबू सोडा पीने से ज्यादा मुझे तो नींबू सोडा के बनने का प्रोसेस अच्छा लगता है। नींबू सोडा पीने से ज्यादा मुझे नींबू सोडा बनने का प्रोसेस ज्यादा अच्छा लगता है। सही है। अब मैं आपको समझाऊं, समझाऊं प्रोसेस समझाऊं, सुनो।
वो भैया क्या करते हैं, ध्यान सुनना, उनके पास एक बोतल होती है। अब मैं, मेरी ड्राइंग बहुत ज्यादा घटिया है तो मैं एकदम घटिया तरह की बोतल बनाऊंगा। ये बोतल, वो बोतल इतनी इंटरेस्टिंग है कि देख के मजा आ जाता है। उस बोतल के अंदर एक कंचा होता है, ऐसे कंचा, और वो भाई साहब सुनना ध्यान से, पूरा हेनरी का नियम एक बार में समझ में आ जाएगा। उस बोतल के अंदर वो क्या करते हैं, पानी भर देते हैं। तो आप देखना वो भाई साहब क्या करेंगे, बोतल लेंगे, पानी भरेंगे, दूसरी बोतल लेंगे, पानी भरेंगे, तीसरी बोतल लेंगे, पानी भरेंगे। पानी भर दिया। पानी भरने के बाद में उनके पास ऐसा चक्रा होता है, एक ऐसी मशीन होती है, इसमें एक दो तीन ऐसे चैम्बर बने हुए होते हैं। फिर क्या करते हैं, वो उस मशीन को खोलते हैं, उस मशीन को खोल करके उसके अंदर बॉटल रख देते हैं। एक बॉटल कंचा नीचे, दूसरी बॉटल कंचा नीचे, तीसरी बॉटल कंचा नीचे। फिर वो ढक्कन लगा के उसको बंद करते हैं और बंद करके उनके पास एक हैंडल होता है, उस हैंडल से वो उसको घुमाना शुरू करते हैं। इसके साथ में एक मीटर लगा होता है, उस मीटर में प्रेशर आता रहता है और उसके साथ एक टंकी लगी हुई होती है, गैस का टैंक लगा हुआ होता है। और उस गैस के टैंक में कौन सी गैस भरी हुई होती है, CO2 gas भरी हुई होती है। अब आप समझने को, हाँ एक और बात, यहाँ ऐसे नोजल टाइप होती है, ऐसे नोजल होती है। अब इस पूरे प्रोसेस को समझने की कोशिश करना बहुत ही इंटरेस्टिंग प्रोसेस है और आज के बाद सोडा की दुकान पे जाओ तो ये प्रोसेस दिमाग में रखना, मजा ही आ जाएगा। देखो होता क्या है, हमने पानी भर दिया, भाई साहब ने पानी भर दिया, कंचा उसमें ही। पानी भरने के बाद में वो क्या करते हैं, जैसे ही उन्होंने नोजल के अंदर फिक्स किया एक दो तीन, और जैसे ही वो घुमाना शुरू करते हैं, जब वो अपने हाथ से ऐसे घुमा रहे होते हैं उस समय प्रेशर बढ़ रहा होता है, और वो प्रेशर कितना दे रहे हैं, कितना प्रेशर बढ़ रहा है, वो इस मीटर के अंदर नजर आता है। उन भाई साहब को पता होता है कौन से कहां तक रीडिंग लेकर के जानी है। जब प्रेशर बढ़ रहा होता है तो प्रेशर के बढ़ने से गैस टैंक के अंदर से कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलती है और वो कार्बन डाइऑक्साइड गैस इस नोजल से होती हुई बॉटल में, नोजल से होती हुई बॉटल में, CO2, CO2, CO2। और क्योंकि हमने अभी भी देखा कि दाब के लगाने से गैस जो है वो पानी में घुल सकती है, गैस द्रव में घुल सकती है, तो दाब लगाने पर CO2 जो है वो बॉटल में घुलना शुरू हो जाती है। अब ध्यान से सुनना, यहां पे प्रेशर के साथ CO2 अंदर आ रही है और CO2 जो है पानी के अंदर घुल रही है। जो CO2 पानी में घुल गई ठीक है, जो नहीं घुली वो यहां पे रहेगी। अब यहां जो CO2 है वो इस कंचे के ऊपर प्रेशर मारती है और कंचे के ऊपर प्रेशर मारने से थोड़ी सी देर में क्या होता है, कंचे के ऊपर प्रेशर मारने से पानी नीचे है, पानी के अंदर CO2 घुली हुई है। अब जो CO2 बॉटल के बचे हुए हिस्से में है, जो CO2 बॉटल के बचे हुए हिस्से में है, वो कंचे के ऊपर प्रेशर मारती है और कंचा आपका यहाँ आ जाता है इस जगह पे। और अब उस कंचे का काम यह है कि वो कंचा न तो और ज्यादा CO2 को बाहर से अंदर आने देगा और न वो कंचा अंदर से CO2 को बाहर जाने देगा। और वो भैया जो है ऐसे घुमा घुमा के, घुमा घुमा के, घुमा घुमा के बढ़िया से एकदम हम जैसे खोलते हैं, अरे भाई कंचा नीचे था, कंचा ऊपर चला गया। फिर उस कंचे को लेकर के आते हैं, चन्न की आवाज के साथ में उसको खोलते हैं, कितना मजा आता है ना। और उसके बाद गड़गड़ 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 आपको सोडा बना के देते हैं। क्लियर? तो वो जो पूरा प्रोसेस आप देख रहे हो, उस पूरे प्रोसेस में कहानी किसकी है? एक ही छोटी सी बात है कि अगर हम दाब लगाएँगे तो दाब के लगाने से गैस जो है वो घुलेगी, और गैस किसके अंदर घुल जाएगी? गैस आपके द्रव के अंदर घुल जाएगी। आया मजा? तो यही तो पॉइंट है। अब हमारे डेली लाइफ में यही तो होता है, हमारे डेली लाइफ के अंदर जो चीजें पड़ी हुई हैं, अगर हम साइंस को वहीं से समझने की कोशिश करें तो मजा ही आ जाएगा यार, दिमाग ही नहीं लगाना पड़ेगा कहीं और जाने का। क्लियर है? ये बात समझ में आ गई यहाँ तक? और उसके बाद जैसे वो कंचे को वापस धक्का देके नीचे पटकते हैं, गैस बाहर निकल जाती है, थोड़ी बहुत गैस पानी में है, वो तुरंत आपको डाल के दे देते हैं। अब आप जल्दी से पी गए तो बढ़िया है, जल्दी से नहीं पिए तो ससुरी गैस उड़ जाएगी। बन गया सोडा, बढ़िया, क्लियर, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। उम्मीद करते हैं आपको ये समझ में आ गया है। तो क्या सीखा? सीखा ये कि जितना ज्यादा प्रेशर लगाएँगे उतनी ज्यादा गैस घुलेगी, जितना ज्यादा प्रेशर लगाएँगे उतना ज्यादा गैस घुलेगी, जितना ज्यादा प्रेशर लगाओगे उतनी ज्यादा गैस घुलेगी। यही हेनरी का नियम है, इसके अलावा कोई भी चीज नहीं है जो आपको समझनी है। यही आपका सीधा सीधा हेनरी का नियम है और इसी के ऊपर आपको ध्यान देना है। यही आपका हेनरी का नियम कहलाता है, इसके अलावा कोई ऐसी चीज नहीं है जो अलग है। यही हेनरी का सिंपल सा नियम है। अब इसको ध्यान से देख लो, ये समझ में आ गया तो यही आपका हेनरी का नियम है, इसके अलावा कोई और दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। गैस की विलेयता पर दाब के प्रभाव को, मतलब गैस कितनी घुल रही है उसके ऊपर दाब का जो प्रभाव पड़ रहा है, उसका जो अध्ययन किया था वो किसने किया था? हेनरी ने किया था। अगर ये हेनरी यहाँ होता तो हम उसको सोडे के एग्जाम्पल से हम ही समझा देते। अब एक्चुअल में क्या है ना, कोई हमारा इंडियंस जो है, हम लोगों ने कुछ ज्यादा इस चीज पे देखा नहीं, ध्यान नहीं दिया, नहीं तो हम हमारे सोडे वाले, हमारा सोडा वाला जो है ना, हमारा जो सोडा वाला है वो ये नियम बता देता, इतनी कोई बड़ी बात थोड़ी है, वो उसको भी पता है ये सब क्या हो रहा है। तो हेनरी भाई साहब ने बताया कि यहाँ पर उन्होंने बहुत बड़ी बात बोली कि स्थिर तापमान पर उसने कहा कि स्थिर तापमान पर कोई गैस की जो विलेयता है, कोई गैस की जो विलेयता है वो गैस के दाब के समानुपाती होती है। गैस की जो विलेयता है वो गैस के दाब के समानुपाती होती है। गैस की जो विलेयता है वो गैस के दाब के समानुपाती होती है। कहने का मतलब ये क्या है कि जितनी गैस घुलेगी, जो गैस घुल रही है उसकी जो मात्रा है, कितनी गैस घुल रही है, वो किस बात पे निर्भर करेगा? वो इस बात पे निर्भर करेगा कि आपने कितना ज्यादा प्रेशर लगा रखा है। जितना ज्यादा वो भैया ऐसे गोल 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 घुमाएंगे, उतना ही सोडे के अंदर कार्बन डाई, उतना ही पानी के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड ज्यादा आएगी और सोडा एकदम मस्त बनेगा। तो वही लिख के दिया है कि M समानुपाती है P के, जहां M का मतलब क्या है, घुली हुई गैस की मात्रा, P क्या है, साम्यावस्था में गैस का दाब जो लग रहा है, K एक स्थिरांक है, समानुपातिक स्थिरांक है। अब द्रव्यमान की टर्म में लिखें तो ये बहुत अच्छा लगता है सुनने में। अब समझो बात को, द्रव्यमान के रूप में लिखें तो ये सुनने में बहुत अच्छा लगता है कि M समानुपाती है P के, M का मतलब है गैस की कितनी मात्रा घुली हुई है, P का मतलब है कितना दाब है। परंतु हेनरी ने कहा कि एक काम करते हैं, इसको मोल अंश के रूप में लिखना पसंद करते हैं। मोल अंश, अब मेरी बात को बहुत ध्यान सुनना, मोल अंश। अब यहां से आपके सीरियस होने की जरूरत है थोड़ी सी। मोल अंश का मतलब क्या है? मोल अंश का अगर फॉर्मूले के हिसाब से मतलब निकालें तो वो थोड़ा अलग है, और व्यवहारिक ज्ञान में उसके मतलब को समझें तो वो ज्यादा अच्छा लगेगा इस टॉपिक के लिए। आपने दो लोगों को मिलाया, ए को और बी को। ए के जो मोल हैं वो एन ए है, बी के जो मोल हैं वो एन बी है, ठीक है। ए के मोल एन ए है, बी के मोल एन बी है। दूसरी बात, अगर आपको ए का मोल अंश चाहिए तो वो होगा ए के मोल अपॉन विलयन के कुल मोल। बी का मोल अंश चाहिए तो वो होगा बी का मोल अपॉन विलयन का कुल मोल। ये कहने का मतलब है, यही मोल अंश का मतलब है। ये तो फॉर्मूला हो गया। अब इसको फील करें तो क्या मतलब है, देखो ध्यान सुनो। अगर मैं आपको ये बोलता हूं कि इस विलयन में ए की मात्रा ज्यादा है, अगर मैं आपको बोलता हूं कि इस विलयन में ए ज्यादा उपस्थित है, ए की मात्रा ज्यादा है, तो क्या इसका सीधा सीधा मतलब ये नहीं है कि ए का मोल अंश भी ज्यादा होगा? क्योंकि आप सोचो, अगर ए ज्यादा है तो ए के मोल एन ए भी ज्यादा होंगे, अगर एन ए ज्यादा होगा तो एक्स ए भी ज्यादा होगा, और अगर एक्स ए ज्यादा है इसका मतलब यह हुआ कि ए ज्यादा मात्रा में उपस्थित है, सब कुछ कनेक्टेड है। तो मोल अंश का मतलब है कितना अंश है उस बंदे का उस विलयन में। अगर मोल अंश ज्यादा है इसका मतलब वो बंदा ज्यादा है उस विलयन में, अगर मोल अंश कम है इसका मतलब वो बंदा कम है उस विलयन में। ठीक है, आई बात समझ में? अब हेनरी ने कहा कि एक काम करते हैं ना, मोल अंश के हिसाब से हम हमारे फॉर्मूले को डिजाइन करते हैं। किया उसने, कैसे किया? उसने कहा जितना ज्यादा गैस का प्रेशर होगा, जितना वो भैया सोडा वाला भैया ज़ोर ज़ोर से घुमाएगा, उतना गैस का प्रेशर होगा। जितना ज़्यादा गैस का दाब होगा, जितना उसका दाब ज़्यादा होगा, उतनी ही ज़्यादा गैस घुलेगी। गैस के घुलने से क्या बनेगा? विलयन। अगर एक बार विलयन बन गया, अगर एक बार विलयन बन गया, अगर एक बार घुल गई गैस तो विलयन बन जाएगा। उस विलयन में अगर गैस ज़्यादा है, इसका मतलब गैस का मोल अंश ज़्यादा है। तो ये भाई साहब ने कहा कि जितना ज़्यादा प्रेशर होगा गैस का, उतना ही ज़्यादा गैस घुलेगी। इसका मतलब गैस का जो मोल अंश है वो भी उतना ही ज़्यादा आएगा। गैस इन लिक्विड, गैस का जो मोल अंश है लिक्विड के अंदर, मतलब जिस भी द्रव में आप घोलना चाह रहे हो, गैस का उस द्रव में जो मोल अंश है वो उतना ही ज़्यादा आएगा। इस तरह से इन्होंने जो है बनाया। आई बात समझ में? और आप जब इसको ध्यान से देखोगे तो इन्होंने यही कहा, एक सेकंड, कहां पे थी परिभाषा? अब इस परिभाषा को पढ़िए। इन्होंने आगे की बात बोली कि यदि विलेयता को विलयन में गैस के मोल अंश के रूप में व्यक्त किया जाए तो हेनरी नियम के अनुसार किसी गैस का वाष्प अवस्था में आंशिक दाब, किसी गैस का आंशिक दाब जो है उस विलयन में गैस के मोल अंश के समानुपाती होता है। और यहां मैं लिख सकता हूं गैस मोल अंश गैस का विलयन के अंदर। अब गैस का विलयन में ऐसे मैं पूरा लिख रहा हूं, आपको भी पूरा लिखना है। आईआईटी का एक न्यूमेरिकल करेंगे अगली क्लास में, तब समझ में आएगा कि मैंने इस तरह से क्यों लिखा। आगे बात समझ में, पी कौन है यहाँ पर? पी है गैस का आंशिक दाब। अगर मोटी मोटी भाषा में समझाने की कोशिश करूं तो यह आपका द्रव है, ये द्रव हो गया। अब जो प्रेशर ऊपर से गैस मार रही है इसके ऊपर, ऊपर से गैस का जो प्रेशर है वो आपका पी है, और जितनी गैस घुल चुकी है, जैसे मान लो यहाँ जो गैस घुल चुकी है उस गैस का जो मोल अंश है वो आपका एस है, और इसको लिखेंगे गैस इन लिक्विड। ये वाली बात। बोलो मुन्ना, समझ में आ गया? कोई भी बच्चा ऐसा तो नहीं है इसको क्लियर नहीं हुआ आज की क्लास में कि भाई हेनरी का नियम क्या है। अब इससे संबंधित न्यूमेरिकल तो हम अगली क्लास में करेंगे ही, बट सबसे पहले तो इस नियम को समझ लें इतने अच्छे तरीके से कि मजे आ जाए। वही हमारा टारगेट होना चाहिए कि P समानुपाती है X gas के और P बराबर। अब देखो एक बात तो समझो कि गैस का आंशिक दाब P जो है वो X के समानुपाती है। इसका मतलब यह हुआ कि यहां से जब हम इस समानुपातिकता के चिन्ह को हटाएंगे तो एक कांस्टेंट आएगा। वो कांस्टेंट क्या है आपका? के एच है, और उसको बोलते हैं हेनरी नियतांक। उसको किस नाम से जानते हैं? हेनरी नियतांक के नाम से जानते हैं। और एक और बात आपको अच्छे से पता होनी चाहिए कि ए समानुपाती होता है बी के। तो अगर आप ए और बी के बीच में, जब भी ए बी के समानुपाती है और आप ए और बी के बीच में ग्राफ बनाओ तो ये ग्राफ ऐसा आएगा, बिल्कुल सीधा। तो वैसे ही अगर अपन चित्र 2.1 जो है वो एक्चुअल में आपका एक मिनट बेटा है, ये चित्र आपका 2.1 है ना, सेकंड चैप्टर का फर्स्ट चित्र ये है जो मैंने आपको समझाया आज, और चित्र 2.2 आपके सामने अभी मैं बनाया हूं वो है ये जो अभी मैंने बनाया, ये चित्र 2.2 है, ये वाला ग्राफ 2.2। देखिए तो अगर आप P और X के बीच में ग्राफ बनाएंगे तो वो ग्राफ आपको ऐसा मिलेगा। और <clears throat> एक फुद्दू सा सवाल और आता है कि इस ग्राफ का स्लोप आपको क्या देगा। किसी भी ग्राफ का जो स्लोप होता है ना, मतलब किसी भी ग्राफ की जो प्रवणता है, जिसको हम स्लोप के नाम से भी जानते हैं, वो होती है टेन थीटा। और टेन थीटा क्या होता है, y by x. तो y में कौन है, p, x में कौन है, x, तो p upon x। मतलब इस ग्राफ का जो स्लोप है, थीटा क्या होता है, ये जो एंगल बन रहा है इसको थीटा बोलते हैं। तो इस ग्राफ का जो स्लोप है वो आपको क्या देगा, p upon x। p upon x क्या है, यहां से देखो p upon x बराबर हेनरी नियतांक। तो इस ग्राफ का स्लोप आपको क्या देगा, के एच देगा। के एच क्या है, हेनरी नियतांक है। इसका मतलब ये हो गया कि अगर एक ग्राफ देकर के फुद्दू सा सवाल आपसे कोई पूछे तो उसको बता देना कि हाँ इस ग्राफ का जो क्षेत्रफल है, सॉरी इस ग्राफ का जो स्लोप है वो आपको हेनरी नियतांक देता है। क्लियर, बढ़िया, कोई दिक्कत नहीं है, आगे बढ़े हैं, समझो। के एच के बारे में बात करते हैं, हेनरी नियतांक के बारे में बात करते हैं। P बराबर के एच इंटू एक्स हो गया, इसके बारे में डिस्कस करते हैं कि हेनरी नियतांक जो है वो किस किस पर बात करते हैं। देखो यहां से x बराबर क्या आ रहा है, P upon में के एच, समझो। अब आपको यह बात समझनी पड़ेगी कि x बराबर P upon के एच है, दिख रहा है फॉर्मूले में साफ साफ। के एच है हेनरी नियतांक, जितना ज्यादा हेनरी नियतांक का मान होगा एक दिए गए दिए गए दाब के ऊपर, अगर मान लो अपन P को फिक्स कर दें और P को फिक्स करने के बाद हम अलग अलग गैसेस को देखें तो अलग अलग गैसेस में जो KH का मान होगा, अगर वो मान ज्यादा आ रहा है, इसका मतलब उस गैस के लिए X का मान कम आएगा। X का मान कम आने का मतलब क्या हुआ, X का मान कम आने का मतलब हुआ गैस का मोल अंश कम है। गैस का मोल अंश कम है इसका मतलब गैस कम घुली है। गैस अगर कम घुली है इसका मतलब उसकी विलेयता कम है। तो ध्यान रखें कि KH का मान अगर ज्यादा आता है तो इसका मतलब विलेयता जो है वो कम हो जाएगी। इस बात पर विशेष ध्यान रखिएगा। अगर KH का मान ज्यादा आएगा इसका मतलब विलेयता जो है वो क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी।
हाँ जी, क्लियर है सभी को, समझ में आ गई बात? तो यही बात लिखी हुई है कि समान दाब पर, समान दाब का मतलब पी सेम रहे, तो उस समय हेनरी नियतांक की गैसों की विलेयता जो है वो हेनरी नियतांक के व्युत्क्रमानुपाती होती है, अर्थात जिन गैसों के हेनरी नियतांक अधिक हैं उनकी विलेयता कम होती है। इधर लॉजिक समझा दिया, इधर थ्योरी समझा दी, इससे बेस्ट और क्या हो सकता है कि आप थ्योरी भी समझ रहे हो, साथ साथ एग्जाम में कैसे लिखना है वो भी आपको पता चल रहा है, और एक्चुअल में समझाने की जगह भी यहां पर है। तो पहले मैं समझा रहा हूं फिर थ्योरी पढ़ा रहा हूं, थ्योरी पढ़ा करके नहीं समझा रहा हूं, समझो बात को यार। और जिसके लिए के एच का मान कम होगा, एक्स का मान ज्यादा होगा, तो जिनके हेनरी नियतांक कम है उनके लिए विलेयता का मान जो है ज्यादा है। आई बात समझने में? ठीक है, क्लियर है, यहां तक कोई दिक्कत नहीं है किसी को भी? बढ़िया। और तापमान का मैंने आपको बताया, तापमान का प्रभाव भी पड़ता है केएच के ऊपर। तापमान बढ़ाने पर कुछ गैसों के लिए देखा गया है, ताप बढ़ाने पर आप N2 और O2 के लिए बात करो तो उसका केएच का मान बढ़ जाता है। मैं समझाता हूं आपको क्या कहना चाह रहा हूं। जैसे तापमान आपने बढ़ाया कुछ गैसों के लिए, तापमान का प्रभाव चेक करना पड़ता है अपन को अलग अलग गैस के लिए कैसे आ रहा है। बट जैसे मान लो आपने तापमान बढ़ाया तो N2 O2 जैसी गैसों के लिए क्या होता है, तापमान बढ़ाने पर केएच का मान बढ़ जाता है, और अगर तापमान बढ़ाने पर केएच का मान बढ़ा तो केएच का मान बढ़ते ही एक्स का मान क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। मतलब गैसों की विलेयता क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो जब तापमान बढ़ेगा तो गैसों की विलेयता, नाइट्रोजन ऑक्सीजन जैसी गैसों की विलेयता जो है वो घटेगी। और ये बात ध्यान रखना, अतः जल जीवन के लिए गर्म पानी चाहिए, गर्म पानी की अपेक्षा ठंडा पानी चाहिए। क्योंकि मैं आपको एक बात अच्छे से क्लियर कर दूं, अगर आपको ये बात नहीं पता है कि मछली जो है, हमारी प्यारी सी मछली, हमारी प्यारी सी मछली, वो प्यारी सी मछली जो है वो कैसे पानी में रहना पसंद करती है, ठंडे पानी में रहना पसंद करती है। जिस ग्लेशियर के अंदर जहां पे तुम और मैं जाकर के जम के मर जाएंगे, उस जगह पर उस ठंडे चिल्ड वाटर के अंदर मछली आराम से रहती है। वहां पे एक्वेटिक लाइफ बहुत ज्यादा है, समुंदर के नीचे ठंडक में आपकी मछली रहती है। क्यों होता है ऐसा? क्योंकि जो मछली है, जो मछली जल की रानी है, है ना, पढ़ा है आप लोगों ने, तो मछली जो है वो जल की जो रानी है, वो जल की रानी, उसको जल कैसा चाहिए, ठंडा पानी चाहिए। क्यों चाहिए ठंडा पानी? क्योंकि ठंडे पानी के अंदर अगर तापमान कम रहेगा तो उससे केएच भी कम रहेगा, केएच कम रहेगा तो एक्स ज्यादा रहेगा। मतलब अगर तापमान कम होगा तो तापमान कम होने से ये N2 और O2 जो है वो ज्यादा घुलेगी पानी के अंदर, और अगर N2 O2 ज्यादा घुलेगी पानी के अंदर तो मछली जल की रानी को ऑक्सीजन ज्यादा मिलेगी, और मछली जल की रानी को ऑक्सीजन ज्यादा मिली तो मछली जल की रानी खुश रहेगी और अपने जैसी और मछली जल की रानियां बनाएंगी, और इस तरह से आपको एक्वेटिक लाइफ, जलीय जीवन, जलचर देखने को मिलेंगे। आ गई बात समझ में? ठंडे पानी में मछली जल की रानी है वो रहती है।
बताओ मुन्ना, यहाँ तक समझ में आया? कोई भी विद्यार्थी ऐसा है जिसको आज की क्लास में समझ में नहीं आया तो कमेंट कर सकता है। कहानी बहुत सीधी सीधी है, तापमान का फैक्टर भी आप थोड़ा दिमाग में रखें कि N2O2 जैसी गैसों के लिए तापमान का बढ़ना KH को बढ़ाता है और KH का बढ़ना X को कम करता है। मतलब जितना ज्यादा तापमान रहेगा उतना मछली जल की रानी को ऑक्सीजन कम मिलेगी और वो जिंदा नहीं रह पाएगी। इसीलिए जो है मछली जो है ठंडे पानी में रहना पसंद करती है। हेनरी नियम की सीमाएं क्या हैं? हेनरी नियम की सीमाओं को खटाखट पढ़ के खत्म करते हैं। दाब बहुत ज्यादा नहीं होना चाहिए, तापमान बहुत ज्यादा नहीं होना चाहिए। ऐसा नहीं हो कि भाई गैस घुलना ही पसंद नहीं करे, गैस की विलेयता विलायक में कम हो तब भी ये नियम आप नहीं लगा सकते। गैस की आणविक अवस्था द्रव व गैस की दोनों अवस्थाओं में एक जैसी हो। ऐसा नहीं है कि भाई हमारी गैस गैसीय अवस्था में कुछ और है और द्रव अवस्था में आते ही कुछ और हो गई, ऐसा नहीं होना चाहिए। NH3 और HCl गैसें बेंजीन विलायक में कम घुलती हैं, अतः बेंजीन में NH3 व HCl की विलेयता को हम हेनरी के नियम से परिभाषित नहीं कर सकते। देखो हम तब परिभाषित कर सकते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो पानी के अंदर अच्छी मात्रा में घुलती है, तो वहां पे हेनरी का नियम लगाने में कोई दिक्कत नहीं होती। परंतु होता यह है, परंतु होता यह है कि जो HCl और NH3 जैसी गैसें हैं ना, वो गैसें घुलना पसंद कम करती हैं, बेंजीन जैसे विलायकों में भी कम घुलती है। तो अगर NH3 और HCl जैसी गैसों को आप बेंजीन में घोलोगे तो क्योंकि वो कम घुल रही है इसलिए वहां पे हेनरी का नियम ठीक से अप्लाई नहीं होता है। जल में NH3 gas जल के साथ अभिक्रिया कर लेती है। बताओ कितनी गंदी है यार, NH3 जो है इतनी गंदी है, NH3 गंदी है, लिखो कमेंट सेक्शन में NH3 गंदी है। NH3 क्या करती है, NH3 जल से अभिक्रिया कर लेती है। जल बोला साला मैं तेरे को घुलाने के लिए बुलाया था, तूने मेरे से अभिक्रिया कर ली। और जब NH3 H2 से अभिक्रिया करती है तो NH4OH बना लेती है। लो हो गया सत्यानाश। अब क्या, हम तो हेनरी का नियम लगाने जा रहे थे, हम तो NH3 को पानी में घोलने की बातें कर रहे थे, NH3 ने पानी के साथ मिलकर के रिएक्शन कर डाली, कुछ नहीं हो सकता। तो ऐसे केस में, और हाँ ऐसे अभिक्रिया कर कुरा के और फिर वो अपने आयनों में बढ़ जाती है। HCl जो है ये भी धोखा करता है जल के साथ में। HCl जो गैस है, HCl जो गैस है, जल ने कहा था कि आओ मिलो हमारे से, हमारे अंदर घुलो, HCl बोलती है भाड़ में जा। HCl अंदर जाकर के H plus और Cl minus आयनों में बढ़ जाती है। फिर क्या ऐसी तैसी होगी हेनरी के नियम की। मतलब हेनरी का नियम जो है इस तरह के फैक्टर्स पे अप्लाई नहीं होता। NH3 और HCl जैसी गंदी जो, गंदी जो गैसेज हैं वो क्या करती हैं, पानी के साथ धोखा करती हैं। धोखा, धोखा, माँ मेरे साथ धोखा हुआ, मेरी शक्तियों का गलत उपयोग हो रहा है। तो यहाँ पे NH3 और जो आपका HCl है वो पानी के साथ गलत करते हैं, तो पानी अपनी माँ को फोन लगाता है कि मेरे साथ धोखा हुआ है, है ना, वो याद है आपको क्रिश वाला कॉन्सेप्ट, तो वो वाला पॉइंट है, याद रखें इसको हमेशा कि ये भी जाकर के क्या करता है, इस तरह से काम करता है। तो हेनरी का नियम फिर वहां पे कभी भी नहीं लग सकता।
क्लियर? अभी आपने हेनरी के नियम को थोड़ा बहुत ही पढ़ा है, इतना खुश मत हो, अभी आपको हेनरी के नियम में बहुत ज्यादा पढ़ना बाकी है। इसी रीजन से मैं आपको ये विनम्र निवेदन करूँगा कि आप इस पूरी स्लाइड को अच्छे से रिवाइज करके रखें और अगली क्लास में हम हेनरी संबंधित कुछ प्रश्न करेंगे। ये सारे प्रश्न, प्रश्न संख्या एक, दो, तीन, चार नहीं है, डीपीपी में है। दो क्वेश्चन में क्लास में करवाने के लिए लाया था, पर अब टाइम नहीं बचा। अगली क्लास में हम न्यूमेरिकल्स पे ही विस्तार से बात करेंगे। आप बस इस पॉइंट को अच्छे से रिवाइज करके आइएगा और जो मैंने आपको अच्छे से बताया था ना, ये पॉइंट गैस का विलयन में, इसको अच्छे से याद रखिएगा। नेक्स्ट क्लास में हम इससे संबंधित प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। क्लियर? तो इसी के साथ में हम आज की क्लास को खत्म करते हैं, इस उम्मीद के साथ कि आपको बहुत मजा आया है। और अगली क्लास में हम और भी थोड़ा सा हेनरी के नियम को और डिस्कस करेंगे, इसकी प्रैक्टिकल एप्लीकेशंस को थोड़ा सा और समझेंगे और फिर इससे संबंधित प्रश्नों को भी हल करेंगे। तो इसी के साथ विदा लेते हैं, इस उम्मीद के साथ कि आपको बहुत अच्छा लगा। और ये पीपीटी वाले काम में बहुत ज्यादा मेहनत लगती है बेटा, और थ्योरी के टॉपिक में अगर मैं पीपीटी बना करके नहीं लाऊँगा तो उस केस में बहुत सारे पॉइंट्स मिस हो जाएँगे। इसलिए आप ऐसा मत सोचो, आप अपनी पढ़ाई को सही से करो, आपको समझ में आएगा। और मैं पीपीटी से देख करके नहीं पढ़ा रहा हूं ना, मैं पहले पूरा एक्सप्लेन कर रहा हूं, फिर आपको थ्योरी बता रहा हूं पीपीटी में से। तो परेशान होने की कोई जरूरत नहीं है, मस्त रहो। मिलते हैं फिजिक्स क्लास में, आज बहुत उम्दा लेवल का डेरिवेशन करेंगे। सभी बच्चे वहां फटाफट से आ जाओ, क्लास शुरू होने वाली है। बाय बाय, जय हिंद। अभी तक बैच ज्वाइन नहीं किया है, नीचे व्हाट्सएप नंबर है, उस पर मैसेज करो, कॉल करो, जानकारी लो, अपने बैच को ज्वाइन करो, ताकि इस तरह की पूरी स्लाइडेड पीपीटी जो है प्रॉपर नोट्स के साथ में, मेरे एक्सप्लेनेशन के साथ में वहां पे अपलोड हो जाती है, आप वहां से इजीली देख सकते हो। बाय बाय, जय हिंद, ध्यान रखिए खुद का, मस्त रहिए। अभी कॉल लगाइए और बैच ज्वाइन कीजिए। जय हिंद।